नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Group Theory की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे ग्रुप ऑफ ऑटोमॉर्फिज्म और ग्रुप ऑफ इनर ऑटोमॉर्फिज्म के बारे में। तो यहाँ पे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं। Collection of all automorphism on any group G is group with respect to composition binary operation. Composition operation हम जानते हैं जो फंक्शंस के बीच में लगता है, and denoted by auto G, यानी इस तरह से डिनोट करते हैं। तो इस सेट में किस तरह के एलिमेंट्स हैं जो हमारे ऑटोमॉर्फिज्म हो जी पे। And collection of f of a x is equals to a x inverse type elements, automorphism also forms a group denoted by inner automorphism is equals to f of a such that a belongs to G. तो लास्ट दो, दो लेक्चर में हमने बात की थी ऑटोमॉर्फिज्म और इनर ऑटोमॉर्फिज्म के बारे में। अब अगर जो ऑटोमॉर्फिज्म है, जितने भी ऑटोमॉर्फिज्म हैं उनके सबका अगर हम कलेक्शन लें तो वो भी हमारा ग्रुप बनाएगा और उसको हम डिनोट करेंगे ऑटो जी। इनर ऑटोमॉर्फिज्म का अगर हम कलेक्शन लें तो वो भी हमारा ग्रुप बनाएगा, उसको हम डिनोट करेंगे इन जी, और उसमें इस तरह के एलिमेंट होंगे। ठीक है, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं जिनको याद रख सकते हैं हम। यहाँ पे ऑटो जेड जो है वो आइसोमॉर्फिक होगा जेड टू के, यानी ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ जेड जो है इसको हम सिंपली ऑटो जेड बोलेंगे। ऑटो जेड में दो ही ऑटोमॉर्फिज्म होगा, एक हमारा किस तरह का होगा इस तरह का, और एक हमारा इस तरह का ऑटोमॉर्फिज्म होगा। तो जब दो ही होंगे तो ये किसके आइसोमॉर्फिक होंगे, इस ग्रुप के। ठीक है, और सिमिलरली यहाँ पे अगर हम ऑटो जेड एन की बात करें तो यहाँ पे ये हमारा किसके आइसोमॉर्फिक होगा, यू एन के। और ये यू एन क्या होता है, हमारा यूनिट ग्रुप होता है, यानी जेड एन के जितने भी यूनिट्स हैं उन सबका कलेक्शन होता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे ऑटो अगर हम जेड टेन की बात करें तो ये किसके आइसोमॉर्फिक होगा, you ten के, और you ten हमारा किसके आइसोमॉर्फिक होगा, जेड फोर के। और यू एन के बारे में हम जानते हैं कि अगर एन हमारा टू है या फोर है या फिर पी की पावर एन टाइप में है, जहाँ पर पी हमारा क्या होना चाहिए, ऑड प्राइम, या फिर टू पी की पावर एन टाइप में है तो हम कहेंगे जहाँ पर पी हमारा ऑड प्राइम है तो हम कहेंगे यू एन जो है वो साइक्लिक होगा। इसके अलावा यू एन हमेशा नॉन साइक्लिक होगा। तो यहाँ पे ऑटो जेड टेन ये हमारा you ten के आइसोमॉर्फिक होगा, you ten हमारा जेड फोर के आइसोमॉर्फिक होगा। और इससे हमें पता चला कि ये जो ऑटोमॉर्फिज्म जेड टेन का होगा वो हमारा साइक्लिक होगा, साइक्लिक ग्रुप होगा। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, ऑटो जेड एट ये हमारा किसके आइसोमॉर्फिक होगा, you eight के। ठीक है, और you eight किसके आइसोमॉर्फिक होगा, के फोर के। और के फोर हमारा किस तरह का ग्रुप होता है, Z two cross Z two का। और ये हमारा क्या होता है, नॉन साइक्लिक, अबेलियन होता है पर नॉन साइक्लिक होता है। तो ऑटो जेड एट जो है वो हमारा नॉन साइक्लिक होगा। ठीक है, तीसरा एग्जाम्पल क्या है कि if ji is cyclic, ये इम्प्लाई करेगा auto G is abelian. Example हमने यहाँ पे देख लिया कि ये हमारा क्या था, साइक्लिक था, तो ये जो है वो हमारा क्या आया, अबेलियन आया, जो कि नॉन साइक्लिक भी हो सकता है और साइक्लिक भी हो सकता है, लेकिन अबेलियन होगा। तो यहाँ पे वही चीज़ लिखे हैं इन जनरल कि अगर जी साइक्लिक है तो ऑटो जी जो है वो अबेलियन हमेशा होगा, और ये डिपेंड करेगा कि ग्रुप किस तरह से है तो उसके ऊपर, तो ऑटो जी जो है वो साइक्लिक भी हो सकता है और नॉन साइक्लिक भी हो सकता है। ऑटो के फोर जो है वो हमारा किसके आइसोमॉर्फिक होगा, एस थ्री के, ठीक है, यानी के फोर हमारा क्या है, केलियन फोर ग्रुप, और एस थ्री हमारा सिमेट्रिक ग्रुप है, लेकिन ये हमारा इसके आइसोमॉर्फिक होगा। और यहाँ पे एक चीज़ हम देख सकते हैं कि के फोर हमारा अबेलियन ग्रुप है और एस थ्री हमारा नॉन अबेलियन ग्रुप है। तो अगर जी अबेलियन है, ठीक है, तो ऑटो जी जो है वो हमारा अबेलियन भी हो सकता है और नॉन अबेलियन भी हो सकता है, लेकिन यह साइक्लिक कभी नहीं होगा अगर जी हमारा सिर्फ अबेलियन दे रखा है। तो यहाँ से एक चीज़ हुई कि अगर जी साइक्लिक है तब तो ऑटो जी जो है वो अबेलियन होगा, लेकिन अगर सिर्फ जी अबेलियन है तो ऑटो जी जो है वो अबेलियन भी हो सकता है और नॉन अबेलियन भी हो सकता है। और in general auto of S N जो है वो आइसोमॉर्फिक होगा एस एन के। और हम एक थ्योरम भी जानते हैं कि हर एक ग्रुप जो है वो आइसोमॉर्फिक होता है परमुटेशन ग्रुप के, उसका भी हम प्रूफ देखेंगे, आज फिलहाल इतना ही देखते हैं। अब हम बात करते हैं इनर जी के बारे में। यहाँ पे देखो, अगर जी अबेलियन है तो इन जी जो है वो सिंगलटन ई आएगा। कैसे आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं कि for A belongs to G F of A X is equals to क्या होता है, ए एक्स ए इनवर्स। और इसको हम क्या लिख सकते हैं, क्योंकि A X X inverse A inverse ये सारे एलिमेंट्स हमारे जी के होंगे और जी हमारा अबेलियन दे रखा है, तो ये हो जाएगा एक्स ए ए इनवर्स और ये हमारा आइडेंटिटी के इक्वल हो जाएगा, तो ये हमारा एक्स के इक्वल आ जाएगा फॉर ऑल ए, ठीक है। तो ये if and only if inner of G is isomorphic to identity automorphism, और इसको इसी को हम ई बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ई क्या है हमारा, आइडेंटिटी ऑटोमॉर्फिज्म। ऑटोमॉर्फिज्म हमने देखा था कि ऑटो जी में अगर जी अबेलियन है तो ऑटो जी अबेलियन भी हो सकता है और नॉन अबेलियन भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे इनर में जी, इनर जी अगर देखें तो यहाँ पे अगर जी अबेलियन है तो ये सिंगलटन ई ही आएगा। इस तरह से एग्जांपल के लिए inner of K four, K four हमारा अबेलियन ग्रुप है तो ये ई आएगा। और इन जनरल अगर हम लिखें इनर ऑफ जेड एन, ये हमारा क्या आएगा, सिंगलटन ई। यहाँ पे ई हमारा डिपेंड करेगा जेड एन में क्या आइडेंटिटी है, जेड एन में ज़ीरो होता है आइडेंटिटी।
और यहाँ पे order of inner of G हम आसानी से निकाल सकते हैं। ऑटो में हम जो है ऑटो जी में उसमें हम ऑर्डर जो है इस इतनी आसानी से निकाल नहीं पाएंगे, लेकिन यहाँ पे हम बड़ी आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे फार्मूला होता है। Order auto order of inner G is equals to क्या होता है, order of G divided by order of Z G, ठीक है, जहाँ जी हमारा क्या है, फाइनाइट है। एक एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर ऑर्डर ऑफ जी जो है वो हमारा पी क्यूब है तो ऑर्डर ऑफ जेड जी के पास क्या चॉइस होती है, पी चॉइस होती है, क्योंकि यहाँ पे हम जानते हैं कि जेड जी का ऑर्डर लेस देन होगा order of N A less than होगा ऑर्डर ऑफ जी के, ठीक है। अगर जी ऑर्डर ऑफ जी जो है वो पी क्यूब है और जी हमारा नॉन अबेलियन है तो यहाँ पे इसका ऑर्डर भी एग्जिस्ट करेगा, इसका ऑर्डर भी एग्जिस्ट करेगा और ये हमारा दोनों ऑर्डर जी से जो है वो लेस देन होंगे, तो ऑर्डर ऑफ जेड जी के पास एक ही पॉसिबिलिटी है पी, ठीक है। This implies that order of inner of G is equals to क्या आएगा, order of G upon order of Z G. ये हमारा पी है, ये हमारा पी क्यूब है, तो ये आ जाएगा P square. This implies that inner of G is abelian. तो यहाँ से हमें एक रिजल्ट मिल गया कि if G is non abelian then inner G may be abelian group. जबकि जब हम ऑटो देख रहे थे तो वहाँ पे अगर जी अबेलियन था तब भी ज़रूरी नहीं था कि ऑटो जी जो है वो अबेलियन हो जाए, लेकिन यहाँ पे अगर जी नॉन अबेलियन है तब भी इनर ऑफ जी जो है वो अबेलियन हो सकता है। Inner of A N is equals is isomorphic to A N. यहाँ पे ये ए एन क्या है, अल्टरनेटिंग ग्रुप है। अल्टरनेटिंग ग्रुप क्या होता है हमारा, जिसमें सिग्नेचर ऑफ परमुटेशन वन हो उन सबका कलेक्शन होता है। इनर ऑफ एस एन क्या आ जाएगा, एस एन ही आ जाएगा जब एन हमारा greater than equal to three हो, यानी एस जो है थ्री के लिए एस थ्री के इक्वल आएगा, टू के लिए जो है ये आइडेंटिटी हो जाएगा, क्योंकि एन अगर टू हुआ तो एस टू हमारा अबेलियन हो जाता है, और अबेलियन के लिए अभी हमने देखा था कि वो इनर ऑफ जी क्या आता है, सिंगलटन ई आता है। यहाँ पे ए फोर में, यहाँ पे ये ए फोर के लिए इस तरह से होगा, लेकिन ए थ्री क्या होता है, अबेलियन होता है, तो ये हमारा आइडेंटिटी आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।